क्या करें हम परेशान है यहाँ पे।
दिल दुख रहा सर भूखे हैं हम।
भूख भूख प्यासे बड़े हैं यहाँ पर।
भूखे हैं हम। हमारे साथ मारपीट हुई है मुझे मारा है।
अब क्या करें बताओ क्या रोवे ना तो और क्या करें।
मुरादाबाद पुलिस का एक अजीबोगरीब कारनामा सामने आया है, जिसमें सावन के पवित्र महीने में कांवड़ियों के लिए बाहरी जिलों से मुरादाबाद अपने अपने DJ लेकर आए तमाम मालिकों को पुलिस पर प्रताड़ित करने का आरोप लगा है। मौका था सावन के अंतिम सोमवार का, जहां सभी DJ स्वामी अपने अपने DJ वाहनों में लोड कर मुरादाबाद से वापस अपने घर जा रहे थे। इस दौरान आरोप है कि कांवड़ यात्रा में शामिल होने के बाद लौट रहे एक दर्जन से ज्यादा DJ पुलिस ने सीज कर उनके स्वामियों के साथ मारपीट, अवैध वसूली की है। दरअसल मझोला और पाकबड़ा पुलिस ने रविवार देर रात मुरादाबाद में बाहर से आए एक दर्जन से ज्यादा DJ के खिलाफ सीज और चालान करने की कार्रवाई की है। वहीं DJ कारोबारियों ने पुलिस पर मारपीट, अभद्रता और अवैध रुपए वसूलने का आरोप लगाया है। इस दौरान एक DJ कारोबारी पुलिस की प्रताड़ना को बयां करते हुए फूट-फूट कर रोने लगा। उन्होंने बताया कि पुलिस ने अधिक तीव्रता में DJ बजाने का बहाना बनाकर उनके साथ बेरहमी से मारपीट की है, जबकि वाहन में लोड करने से पहले ही DJ को खोल कर रखा गया था। ऐसे में DJ कैसे बच सकता है? फिलहाल सभी DJ कारोबारी अपने घरों को जाने के लिए बेताब हैं, जिनकी आंखों में पुलिस प्रताड़ना के आंसुओं को साफ देखा जा सकता है। अब DJ कारोबारियों ने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से न्याय दिलाने की मांग की है। वहीं इस मामले पर मुरादाबाद का कोई भी अधिकारी बोलने को तैयार नहीं है।
सर हम भोले के काम पे से आ रहे थे। इन्होंने जल चढ़वा कर घर अपने वापसी जा रहे थे। पुलिस वाले ने रोक लिया कि क्या कर रहे हो, नु कहाँ से? हमने कि भोले के काम पे से। हमारे उस्ताद साथ मारपीट करी, भाई में बजाया जो बैठा पीछे, इसमें लात बजाई और हमारे हमारे वैन में कोनी बजाई, फ़ोन छीन लिए हमारे और हमें भगा दिया, नुई नू जाओ दूसरे कार में बैठा कर। कार वाले को धमकी दी जी सर, नुई ना रास्ते में तार दे गई, नहीं तो तू जेल जाएगा हमेशा के लिए। पुलिस वाले ने सर ये कह रहे थे कहाँ से आए हो, नु ऐसे वे करेंगे। सर कुछ गलती नहीं थी हमारी। मारपीट ये जी नु आप परमिशन न ली तुमने, बाहर के DJ का अलाउ ना मुरादाबाद में, ये ऐसे कह रहे थे पुलिस वाले। और वो DJ वाले भी है जी, एक लड़का था उसके साथ मारपीट करी। सर हम पांच लोग हैं सर, बहुत होंगे, दस बारह DJ वाले हैं सर, आज तीस DJ है जी। सर हमें इंसाफ चाहिए जी।
सर हम ना रात को 12 से साढ़े बारह बजे के करीब हम अपने घर जा रहे थे, तो यहाँ पे जीरो पॉइंट पे हमारी गाड़ियाँ रोकी हैं एसएचओ साहब ने।
और हमारी सारी गाड़ी रात को ही लाके थाने में चौकी में यहाँ खड़ी कर दी उन्होंने।
और मारा भी है मारपीट भी करी मारपीट बदतमीजी गाली बकी है।
मार पीट भी करी है। हमारे एक दो बंदे हैं, सीधा उन्होंने गाली बकी है, बीस बीस हज़ार रुपये भी मांगे हैं कुछ बंदों से। उन्होंने पैसे दिए तो फिर बाद में पैसे कुछ अफसर आए थे बड़े गाड़ी में, तो उनके पैसे वापस करवाए हैं गाली दे के दूसरों को। कुछ बंदे थे वहाँ पे जो पुलिस वाले, नाम तो हम जानते नहीं, आपस में खूब गाली गुप्तार दे रहे थे हमें, खूब उल्टी सीधी माँ बहन की गाली दे रहे हैं।
उतरते ही रुकते ही चांटा भी मारा।
उतरते ही गाड़ी रोकते ही हमारे में एक हमारा बड़ा बंदा है सोनू नाम का, उसमें रैपटा मारा है, कह रहा गंदी गंदी गाली दी है, कैसे तुम यहाँ।
क्या चाहते हैं ये बताइए।
सर हम ये चाहते हैं हमारी गाड़ी छूट जाए, हम अपने घर जाएं आराम से। हमारी योगी जी से यही प्रार्थना है हमारी, हम तो भोले के भक्त हैं और भोले की कांवड़ में आए हैं, हमारी गाड़ी छोड़ दें, हम अपने घर जाएं, हमारी कोई गलती नहीं, जिसकी गलती है उन्हें सज़ा दें। हम हापुड़ जिला जी रहने वाले गोरा मुजाफर है।
हम जी DJ वाले हैं, सारे जितने भी हमारे भाई खड़े हैं हम सब DJ वाले हैं। इनमें से कोई ड्राइवर है, कोई लेबर है, कोई ऑपरेटर है, ठीक है जी। इसमें जी यहाँ पे मेरठ में अंदर मुरादाबाद में कंपटीशन हो रहा था दो DJ का। उसमें से एक DJ नाम है मोनू DJ मेरठ का जी।
मेरठ का है।
उसमें तो उसमें कंपटीशन हो रहा था तो अधिकारी निकल के जा रहे थे एसएसओ, तो उसमें मौका वारदात में अधिकारी जा रहे हैं तो उनका देखने का काम है कोई गलत तो नहीं हो रहा कहीं, उनका तो काम है सारा। फिर बाद में उनने देखा कि वहाँ पे गलत इशारे हो रहे हैं उनकी तरफ के लिए, ठीक है। तो फिर बाद में ऐसा हुआ, बाद में उनने उस चीज़ को इग्नोर करके वो अपने थाने चले गए और उनने आदेश दे दिए। रात के टाइम हमें खबर मिली कि DJ पकड़ रहे हैं, हमें ये नहीं पता था कि DJ सच में पकड़ रहे हैं, लेकिन हम फिर भी चले गए यहाँ से। हमें ज़ीरो पॉइंट पे DJ हमारे सारे जब्त कर लिए हैं, जिसमें कि हमारे नोएडा के, ग्रेटर नोएडा के, हापुड़ के, लोनी के सारे DJ पकड़े हुए हैं। मेरठ के भी DJ इसमें कुछ भाई हमारे मेरठ के भी हैं। इसमें ये पकड़ा गया है कि मोदी नगर के DJ हैं। और इसमें हमारे योगी आदित्यनाथ जी ने ये कहा थी हरिद्वार के टाइम पे कि जी किसी चीज़ की प्रॉब्लम नहीं होगी, सारे आदेश हैं और अब तो पुष्प वर्षा होएगी और ऐसा कुछ था ही नहीं।
पुष्प वर्ष पुष्प वर्षा होएगी।
ठीक है, अगर कानून एक के लिए है तो सबके लिए है, सीधी सी बात है। पर जो इंसान गलत कर रहा है तो उसको पकड़ा जाए ना, जो इंसान गलत नहीं है उसको क्यों पकड़ा जा रहा है। और और भी DJ पकड़े गए हैं इसी वजह से जी हम तो जी सरकार से बस एक ही रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि जी हम तो जी बेकसूर हैं, हम गरीब आदमी हैं जी, हमें तो छोड़ो।
मुरादाबाद में सावन के आखिरी सोमवार में मुरादाबाद के थाना मंझोला इलाके में एक नया मामला सामने आया है। मैं इस वक्त मौजूद हूं मुरादाबाद के थाना मंझोला इलाके की पुलिस चौकी पर और आप देख सकते हैं कि यहां पर 10 से 12 की तादाद में जो गाड़ियां हैं वो खड़ी हुई हैं। इस पर जो बृजघाट और हरिद्वार से कांवड़ लेकर आ रहे थे उनकी गाड़ियों के DJ इस पर लगे हैं। पुलिस का ये कहना है कि इन गाड़ियों को इस वजह से रोक रोका गया है कि जो शासन के निर्देश थे उसके अनुरूप, यानी जो DJ, यूँ कि सावन का आखिरी सोमवार आज ख़त्म हो गया है, इस वजह से DJ को ज़्यादा आवाज़ में बजाया जा रहा था, इस वजह से इन गाड़ियों को यहाँ पर रोक लिया गया है। इन गाड़ियों को कई के चालान काटे गए हैं, कई गाड़ियों को बताया गया है सीज किया गया है। पुलिस का ये एलिगेशन अपनी तरफ है और दूसरी तरफ अगर बात की जाए तो यहाँ पर इन सारी DJ वाली गाड़ियों के जो मालिक हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और उनका कई तरह से पुलिस पर एक एलिगेशन है कि पुलिस ने उनके साथ अभद्रता भी की है और कई तरह से आरोप भी लगाए हैं। किस तरह के आरोप हैं, क्या बात है, पूरी बात जान लेते हैं। क्या नाम आपका?
मेरा नाम पिंटू है जी।
तो कहाँ से आए आप?
हम जिला हापुड़ से हैं जी।
अच्छा, क्या मामला हुआ बताइए पूरा विस्तार।
हम दो तीन दिन से हम DJ बजा रहे हैं मुरादाबाद में, कावड़ में। अब रात में सुबह साढ़े चार बजे हम घर पर जा रहे थे, गाड़ी वाड़ी बंद थी, तिरपाल लगी हुई थी, हमारी गाड़ी रोकी गई, बदतमीजी की हमने रोक दी गाड़ी। इधर अब फ़ोन वोन छीन लिया हमारे और अब ड्राइवर के साथ कहा नीचे बैठ, हमारा पुलिस वाला गाड़ी लेके जाएगा। लेके गाड़ी गए हमारे यहाँ पे आके चौकी में खड़े कर दिए हमारे। हमने कहा जी हमारा कसूर क्या है, अभी बताएंगे तुम्हारा कसूर क्या है। और सीधा हमारे चालान काटे गए। हमारे साथ हम अट्ठाईस हज़ार का मेरे पे चालान आ गया जी, मैसेज आ गया है। मेरी दो गाड़ियाँ अट्ठाईस हज़ार का बिल है मेरे पे चालान का। तो हम क्या करें, भूखे पैसे पड़े हैं यहाँ पे।
अच्छा, पुलिस का ये कहना है कि जो शासन के दिशा निर्देश थे उसके अनुरूप आप गाड़ियाँ लेकर नहीं जा रहे थे, ध्वनि तेज़ थी, आवाज़ तेज़ थी, आपके DJ बज रहा था गाड़ियों में।
आप एक बात बताइए, जहाँ पे दो दिन या तीन दिन बंदा DJ बजाता हुआ हो और DJ का ओनर कभी अपने घर को जाते हुए DJ बजाएगा क्या? तीन दिन जैसे DJ बजाते हुए हो गए हो। कोई भी आदमी काम करने वाला अपने काम से आराम करना चाहे, काम करने के बाद कोई DJ नहीं बजा, साढ़े चार बजे कोई DJ नहीं बजाता। अपने घर पे जाने वाला कोई बंदा DJ नहीं बजाएगा, ये भी आपको बता दूं मैं।
अच्छा, एक बात बताइए कि पुलिस
हमारी गाड़ी पे तिरपाल लगी हुई है, बंद गाड़ी हमारी सामान पैक करके हमने उतार के रखा हुआ है। तो हमारी सुबह चार चार बजे घर पे जा रहे थे हम, कोई ये गलत बात है बिल्कुल ये।
पुलिस का आपसे इंटे, ऐसा इंटेंशन क्यों? क्योंकि पुलिस की नज़र में तो श्रद्धालु सब एक हैं, सब जितने भी गाड़ियों के मालिक हैं वो सब एक हैं, लेकिन आप ही की गाड़ियों को क्यों रोका गया है, क्यों?
अगर एक होते तो मुरादाबाद के DJ पकड़े जाते। हाँ, पूरे सत्तर साठ सत्तर डीजों में एक मुरादाबाद जिले का कोई DJ बताए, हापुड़, मेरठ, बुलंदशहर, गाजियाबाद, दिल्ली के DJ पकड़े गए और कहीं का कोई DJ नहीं पकड़ा। हमसे ये कहा गया सीधा सीधा, तुम्हें यहाँ पे मुरादाबाद में एंट्री है DJ बजाने की, परमिशन है आप पर। अब हमारे मुख्यमंत्री जी योगी जी कहते हैं कि कावड़ में कोई एंट्री परमिशन की ज़रूरत नहीं है, खुली भक्ति में कहीं भी जा सकते हैं। वो कहते हैं DJ बजेंगे, कोई पाबंदी नहीं DJ पर। फिर हमारे साथ ये कैसा क्यों हो रहा है? हम अपने घर जाना चाहते हैं, घर भी नहीं जा पा रहे। अब बताओ क्या करें हम?
यहाँ पर सारे आ, आ, जितने भी गाड़ी के मालिक हैं, जितने भी लोग हैं या शिव भक्त भी हैं,
शिव भक्त भी हैं और शिव भक्त नहीं, हम सब ओनर ही हैं। गाड़ी के ड्राइवर हैं, कोई ऑपरेटर है, कोई मालिक है, ऐसे ही हैं सब।
क्यों रो रहे हैं आप?
क्या करें हम, परेशान है यहाँ पे,
दिल दुख रहा सर, भूखे हैं हम,
भूख भूख प्यासे बड़े हैं यहाँ पर।
भूखे हैं हम। हमारे साथ मारपीट हुई है, मुझे मारा है,
अब क्या करें बताओ, क्या रोवे ना तो और क्या करें।
मेरे थप्पड़ मारा है सुबह। DJ बजाना आएगा आगे से, मेरा फ़ोन जब्त कर लिया रात, चौकी में बंद कर दिया मुझे अंदर थाने में, सुबह छोड़ा मुझे।
मेरी दो गाड़ियों पचपन हज़ार का क्या करें?
छोटे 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 बच्चे हैं मेरे घर से फ़ोन आ रहे हैं, मैं जा भी नहीं पा रहा उन्हें यहाँ अपने माल को देखूँ या अपने घर जाऊँ, कोई सुनवाई नहीं हो रही हमारे यहाँ।
तो आपने देखा कि किस तरह के एलिगेशन है, लोगों का अलग तरह से आरोप है और पुलिस का ये कहना है कि जो मानक हैं उसके अनुरूप ये गाड़ी नहीं चला रहे थे, यानी DJ की आवाज़ ज़्यादा तेज़ कर रखी थी। फ़िलहाल ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा, ये जांच का मामला है कि किस तरीके से जो इनके आरोप है उसमें सत्यता है या जो पुलिस ने कार्रवाई की है।
प्रशासन के पास कोई प्रूफ हो तो दिखाओ, हमारा DJ बज रहा था, दिखाओ कोई वीडियो हो तो प्रूफ हो तो।
फ़िलहाल पुलिस ने बारह जो गाड़ियाँ हैं उन्हें सीज कर दिया है, उनके चालान काट दिए हैं और फ़िलहाल कुल मिलाकर मुख्यमंत्री से इनकी गुहार लगाई है कि किसी न किसी तरीके से इनके मामले को सॉर्ट आउट कराया जाए ताकि ये अपने घर तक पहुंच सकें।
हाँ।
कैमरा पर्सन फरदीन अली के साथ मैं अब्दुल वाजिद, Amritvichar, मुरादाबाद।